Vanshu academy में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम CG GK का जो इतिहास चल रहा है उसका चौथा पार्ट लेकर आए हैं। फर्स्ट के तीन पार्ट को आप यदि नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिए। उम्मीद करते हैं आपको ज़रूर पसंद आएगा। हमारा जो छत्तीसगढ़ इतिहास का चौथा पार्ट है ये। आइए शुरुआत करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ इकसठ में मध्य प्रांत के गठन के समय छत्तीसगढ़ में कितने जिले थे? फर्स्ट ऑप्शन है एक, सेकंड ऑप्शन है तीन, थर्ड ऑप्शन है चार, फोर्थ ऑप्शन है पाँच। तो अठारह सौ इकसठ में मध्य प्रांत के गठन के समय छत्तीसगढ़ में जिले जिलों की जो संख्या थी तीन थी, रायपुर, बिलासपुर और संबलपुर। तो अठारह सौ इकसठ में मध्य प्रांत के गठन के समय छत्तीसगढ़ में सिर्फ तीन ही जिले थे, रायपुर, बिलासपुर और संबलपुर। छत्तीसगढ़ का प्रथम जंगल सत्याग्रह कहाँ हुआ था? फर्स्ट ऑप्शन है Bastar, second option Raigarh, third option Sihawa, fourth option Kanker. तो छत्तीसगढ़ का जो जंगल सत्याग्रह हुआ था सिहावा धमतरी में 21 जनवरी 1922 ईस्वी में हुआ था और यह असहयोग आंदोलन का हिस्सा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन है, किस जंगल सत्याग्रह में पुलिस ने बर्बरता दिखाई थी? फर्स्ट ऑप्शन है Rudri Navagaon, second Labhra, third Gattasilli, fourth Badra Tola. तो जो रुद्री नवागांव का जंगल सत्याग्रह है उसमें पुलिस ने बर्बरता दिखाई थी। इस जंगल यह जो जंगल सत्याग्रह है 22 अगस्त 1930 को रुद्री नवागांव में हुआ था और इसमें दो व्यक्तियों की मृत्यु हो गई थी, सिंधु कुमार और रलू रलू कुमार की। इसमें पुलिस की जो बर्बरता थी उसके कारण दो व्यक्तियों की मृत्यु हुई थी, सिंधु कुमार और रलू कुमार की। धमतरी में है ये रुद्री नवा जो गांव है और इसके नेतृत्व करता थे छोटे लाल श्रीवास्तव। फोर्थ क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में गांधी जी का द्वितीय आगमन कब हुआ था? बाईस नवंबर उन्नीस सौ तेईस ईस्वी को। सेकंड ऑप्शन बाईस नवंबर उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी, बारह नवंबर उन्नीस सौ बीस ईस्वी, फोर्थ ऑप्शन है ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ तीस ईस्वी। तो जो गांधी जी थे छत्तीसगढ़ में उसका जो द्वितीय आगमन हुआ था बाईस नवंबर उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में हुआ था। और क्यों आए थे गांधी जी छत्तीसगढ़ में? तो अछूतों के उद्धार के लिए आए थे और उसके साथ मीरा बेन और ठक्कर बापा और महादेव देसाई तीन लोग आए थे उसके साथ। और बाईस से छब्बीस नवंबर तक ये हमारे छत्तीसगढ़ में रहे या छत्तीसगढ़ प्रवास पर रहे गांधी जी। तो बाईस नवंबर को दुर्ग में थे, तेईस और चौबीस को रायपुर में विक्टोरिया गार्डन जो मोती बाग है वहाँ जनसभा को संबोधित किए थे। मोती बाग का पूर्व नाम ही विक्टोरिया गार्डन था। तो वहीं तेईस से चौबीस तारीख को ये तेईस से चौबीस नवंबर तक क्या किए थे, रायपुर के विक्टोरिया बाग में जनसभा को संबोधित किए थे। और पच्चीस नवंबर को धमतरी पहुंचे और छब्बीस को बिलासपुर में गांधी चौक में जनसभा को संबोधित किए थे और उस समय बैरिस्टर छेदीलाल जो थे उनका स्वागत किया था। तो इस तरह से गांधी जी, हमारे जो गांधी जी है उसके अपने द्वितीय आगमन में बाईस से छब्बीस नवंबर तक छत्तीसगढ़ में रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दुर्ग कचहरी में आग किसने लगाया था? फर्स्ट ऑप्शन है फर्स्ट ऑप्शन है Narsingh Prasad, second option Raghunandan Singh Raul, third option Rajkishore, fourth option Jaynarayan. तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय दुर्ग कचहरी में रघुनंदन सिंगरौल ने आग लगाया था और जो रघुनंदन सिंगरौल है दुर्ग के रहने वाले थे। और 21 अगस्त 1942 ईस्वी में यह जो आगजनी का कार्य था हुआ था। 21 अगस्त 1942 के दिन ही जो रघुनंदन सिंगरौल थे दुर्ग कचहरी में आग लगाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला सांसद थी। छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला सांसद, first option Radhabai, second option Phool Kunwar, third option Minimata, fourth option Dayavati. तो जो छत्तीसगढ़ की प्रथम महिला सांसद थी मिनी माता थी उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बहत्तर तक, और ये सारंगढ़, जांजगीर चांपा और महासमुंद क्षेत्र से निर्वाचित हुई थी। जो मिनी माता है उसका मूल नाम था मीनाक्षी देवी और असम की रहने वाली थी ये। और विधानसभा भवन का नाम इन्हीं के नाम पर रखा गया है। और हसदो बांगो जलाशय का नाम भी इन्हीं के नाम पर मिनी माता हसदो बांगो जलाशय रखा गया है। और इनके नाम पर ही छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा महिला उत्थान के क्षेत्र में मिनी माता सम्मान भी दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सात सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ भातृ सभा का गठन किया था। First option Sundarlal Sharma, second option Vaman Rao Lakhe, third option E Raghavendra, fourth option Khubchand Baghel. तो छत्तीसगढ़ में भातृ संघ का जो गठन किया था खूबचंद बघेल द्वारा किया गया था और ये उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में भातृ संघ का गठन किया था खूबचंद बघेल और राजनांदगांव में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एट नंबर का क्वेश्चन है, कृष्ण जन्म स्थली नामक पत्रिका के में पृष्ठों की संख्या कितनी थी? तो कृष्ण जन्म स्थली नामक जो जेल पत्रिका था तो उसमें पृष्ठों की संख्या कितनी थी? तो फर्स्ट ऑप्शन है eighteen, second option twenty, third third option है ट्वेंटी फाइव, फोर्थ ऑप्शन है फिफ्टीन। तो कृष्ण जन्म स्थली जो पत्रिका है उसमें पृष्ठों की संख्या एटीन था। एटीन पृष्ठों में इसकी रचना किया गया था और जो इसके रचना करता थे सुंदरलाल शर्मा। सुंदरलाल शर्मा जब रायपुर की केंद्रीय जेल में बंद थे असहयोग आंदोलन के समय उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में, तो उन्होंने वहीं से जेल से ही कृष्ण जन्म स्थली पत्रिका का संपादन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नौवां क्वेश्चन, राष्ट्रीय जागरण के अग्रदूत कहे जाते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय जागरण के जो अग्रदूत है तो उसमें फर्स्ट ऑप्शन है Veernarayan Singh, second option Khubchand Baghel, third option Pandit Sundarlal Sharma, fourth option Pyarelal. तो छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय जागरण के अग्रदूत कहे जाते हैं पंडित सुंदरलाल शर्मा जी और इसको छत्तीसगढ़ का गांधी भी कहा जाता है क्योंकि गांधी जी के जैसे ही ये कार्य करते थे और अछूत उद्धार का कार्य किए थे, ये आरंभ किए थे अछूतों के उद्धार के लिए, तो इसलिए इसको छत्तीसगढ़ का गांधी कहा जाता है। साहित्य लेखन के क्षेत्र में सुंदरलाल शर्मा पुरस्कार भी दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टेंथ नंबर का, नर्तन सर्वस्व ग्रंथ के लेखक का नाम क्या है? तो जो नर्तन सर्वस्व ग्रंथ है तो उसके लेखक का नाम क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है हबीब तनवीर, सेकंड ऑप्शन है गोपाल मिश्र, थर्ड ऑप्शन है श्यामलाल चतुर्वेदी, फोर्थ ऑप्शन राजा चक्रधर सिंह। तो जो नर्तन सर्वस्व नामक ग्रंथ है उसके लेखक है राजा चक्रधर सिंह। और जो राजा चक्रधर सिंह हैं इसी ने इस नर्तन सर्वस्त्र सर्वस्त्र जो ग्रंथ है उसके उसका लेखन किया था और यह कथक पर आधारित ग्रंथ है। और जो चक्रधर सिंह थे ललित कलाओं में निपुण थे, ये विभिन्न प्रकार की ललित कला में पारंगत थे और प्रसिद्ध तबला वादक थे ये। 1936 ईस्वी में इसके तबला वादन से प्रभावित होकर तत्कालीन वायसराय जो थे लिन लिथगो ने इन्हें संगीत सम्राट की उपाधि से सम्मानित किया था। और इनकी एक और रचना है ताय तोल निधि, जिसका वजन 32 किलो है। इसको भी हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, पूछते हैं कि ताल तोय निधि ग्रंथ किस किसके द्वारा रचित है और इसका वजन कितना है। तो ताल तोय निधि जो ग्रंथ है राजा चक्रधर सिंह द्वारा रचित है और इसका वजन 32 किलो है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवेंथ नंबर का, छत्तीसगढ़ नाचा पार्टी के भीष्म पितामह माने जाते हैं। तो जो छत्तीसगढ़ नाचा पार्टी है उसके भीष्म पितामह माने जाते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है महर्षि चंद्राकर, सेकंड ऑप्शन है Dular Singh Mandraji, third option Dau Ramchandra Deshmukh, fourth option Habib Tanvir. तो जो छत्तीसगढ़ नाचा पार्टी के भीष्म पितामह दाऊ दुलार सिंह मंदरा जी को कहा जाता है। छत्तीसगढ़ नाचा पार्टी के प्रवर्तक और पुरोधा भी माने जाते हैं ये मंदरा जी। और इसकी एक और पार्टी है रवेली नाचा पार्टी। तो रवेली नाचा पार्टी की स्थापना भी मंदरा जी किए थे और राज्य शासन के द्वारा लोक कला के क्षेत्र में इनके नाम पर दुलार सिंह मंदरा जी सम्मान भी दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बारहवां नंबर का क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त पंडवानी गायिका है। First option Ritu Verma, second option Surajbai Khande, third option Mamta Chandrakar, fourth option Teejan Bai. तो अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त पंडवानी गायिका जो है तीजन बाई है और तीजन बाई कापालिक शैली में पंडवानी गाती है। और जो रितु वर्मा है, रितु वर्मा वेदमती शैली में गाती है। सूरजबाई खांडे भरथरी गायिका है ये। और तीजन बाई को भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया गया है उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में और पद्म भूषण भी मिला है इसको उन्नीस सौ दो हज़ार तीन ईस्वी में और पद्म विभूषण भी मिला है दो हज़ार उन्नीस में। तो इस प्रकार से तीजन बाई को तीन जो सर्वोच्च पुरस्कार है मिला है, पद्मश्री, पद्म भूषण और Padma Vibhushan. Next question thirteen number का, रघुजी तृतीय के शासनकाल में छत्तीसगढ़ में विद्रोह हुआ था। तो कौन कौन से विद्रोह हुआ था? फर्स्ट ऑप्शन धमधा में, सेकंड ऑप्शन बरगढ़ में, थर्ड ऑप्शन तारापुर में, फोर्थ ऑप्शन इनमें से सभी। तो जो रघुजी तृतीय थे उसके शासनकाल में ये सभी विद्रोह हुए थे। धमधा में गोर जमींदार ने विद्रोह किया था अठारह सौ तीस ईस्वी में, बरगढ़ में जो विद्रोह हुआ था अठारह सौ तैंतीस में हुआ था और तारापुर में अठारह सौ बयालीस से अठारह सौ चौवन तक हुआ था। तो इस प्रकार से सभी विद्रोह हुए थे रघुजी तृतीय के शासन काल में। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन्थ नंबर का, बस्तर में घटी पोनी प्रथा की शुरुआत किया था, किसने किया था? First option Bhairamdev, second option Annam Annamdev, third option Rudra Pratap Dev, fourth option है प्रवीण चंद्र भंजदेव। तो जो बस्तर में घटी पोनी प्रथा की शुरुआत हुई थी तो रुद्र प्रताप देव ने ही किया था घटी पोनी प्रथा की शुरुआत। और घटी पोनी प्रथा क्या है? तो यह महिलाओं का एक प्रकार का क्रय विक्रय, इसमें महिलाओं का क्रय विक्रय किया जाता था। घटी पोनी जो प्रथा है महिलाओं के क्रय विक्रय से संबंधित है, इसमें महिलाओं का क्रय विक्रय किया जाता था। और जो रुद्र प्रताप देव है उसको बस्तर में सेंट ऑफ जेरूसलम की उपाधि से ब्रिटिश साम्राज्य द्वारा इसको सम्मानित किया गया था, या सेंट ऑफ जेरूसलम कहा जाता है बस्तर क्षेत्र में रुद्र प्रताप जी को।
और जगदलपुर को चौराहों का नगर बनाए थे यही रुद्र प्रताप देव जी। नगर नियोजन करके जो जगदलपुर है उसका नगर नियोजन करके इसको चौराहों का नगर बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फिफ्टींथ फिफ्टींथवा क्वेश्चन है, मड़वा महल में किस वंश की राजकुमारी का विवाह हुआ था? फर्स्ट ऑप्शन कलचुरी वंश, सेकंड ऑप्शन फणीनाग वंश, थर्ड ऑप्शन बाण वंश, फोर्थ ऑप्शन नल वंश। तो मड़वा महल में कलचुरी वंश की राजकुमारी अंबिका देवी का विवाह हुआ था और मड़वा महल कवर्धा में है और इसका निर्माण रामचंद्र देव ने तेरह सौ उनचास ईस्वी में करवाया था। और जो रामचंद्र देव फणीनाग वंश के राजा थे ये। और गज किला कहाँ स्थित है? नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन्थ नंबर का, गज किला कहाँ स्थित है? फर्स्ट ऑप्शन है Barsur, second option Garhdhanaura, third option Ratanpur, fourth option Janjgir Champa. तो जो गज किला है रतनपुर में स्थित है। और पृथ्वीदेव द्वितीय जो कलचुरी शासक थे बारहवीं सदी में इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेवन्थ सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन, सत्रहवां क्वेश्चन, मराठों के अधीन प्रथम कलचुरी शासक थे। तो मराठों के अधीन प्रथम कलचुरी शासक कौन थे? First option Mohan Singh, second option Raj Singh, third option Raghunath Singh, fourth option Takhat Singh. तो मराठों के अधीन प्रथम कलचुरी शासक रघुनाथ सिंह थे और इसके शासनकाल में मराठा के सेनापति भास्कर पंत ने आक्रमण किया था, लेकिन रघुनाथ सिंह पुत्र वियोग में होने के कारण युद्ध नहीं किए और आत्मसमर्पण कर दिए। तो इस प्रकार से रघुनाथ सिंह मराठों के अधीन प्रथम कलचुरी शासक थे और मराठों के अधीन अंतिम अंतिम कलचुरी शासक पूछा जाएगा तो अंतिम कलचुरी शासक थे मोहन सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अठारहवां क्वेश्चन, रतनपुर को कलचुरी काल में क्या कहा जाता था? First option Manipur, second option Manikpur, third option Kuberpur, fourth option Hirapur. तो रतनपुर को कलचुरी काल में कुबेरपुर कहा जाता था और महाभारत काल में इसको मणिपुर कहा जाता था, त्रेता युग में मानिकपुर और द्वापर युग में हीरापुर। तो इस प्रकार से जो रतनपुर है उसको कलचुरी काल में कुबेरपुर कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीसवां क्वेश्चन, कुषाण वंश की मुद्रा कहाँ से प्राप्त हुआ है? जो कुषाण वंश थे तो उसकी मुद्रा कहाँ से प्राप्त हुआ है? फर्स्ट ऑप्शन है Banbharat Durg, second option Telikot Raigarh, third option Adenga, fourth option Akaltara. तो कुषाण वंश के जो सिक्के तेलीकोट रायगढ़ से प्राप्त हुआ है, रायगढ़ और बिलासपुर से, बिलासपुर में भी कुषाण वंश के सिक्के मिले हैं। तो हमारा आंसर होगा तेलीकोट रायगढ़।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बीसवा क्वेश्चन, पाली के प्रशस्त मंदिर का निर्माण करवाया था। पाली में जो प्रशस्त शिव मंदिर है उसका निर्माण किसने करवाया था? तो फर्स्ट ऑप्शन है विक्रमादित्य, सेकंड ऑप्शन है जाजल्यदेव, थर्ड ऑप्शन तीवरदेव, फोर्थ ऑप्शन महर्षि गुप्त बालार्जुन। तो पाली के जो प्रशस्त शिव मंदिर है उसका निर्माण बाण वंशी राजा विक्रमादित्य ने करवाया था उन्नीसवीं शताब्दी में। जो शिव मंदिर है और इसका जीर्णोद्धार करवाया था कलचुरी वंशीय शासक जाजल्यदेव प्रथम ने बारहवीं सदी में। और जो विक्रमादित्य है बाणवंशी शासक थे ये, और नौवीं सदी में इसका निर्माण कराया गया था। तो हमारा जो ट्वेंटी, टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है या पसंद आता है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। और आप सब वीडियो के अंत तक बने हैं या बने रहे हैं या बने वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।